तो कोई भी बीमारी और एंजाइटी से रिलेटेड चीजें कभी नहीं होंगी, कभी नहीं। ठीक है, अब अंगूठे के ऊपर जाते हैं। अंगूठा इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि हाथ का ऑलमोस्ट तीन चौथाई हिस्सा यही कैरी करता है। उसका जो एरिया है ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक का। अगर किसी के पास अंगूठा नहीं है तो हाथ में किसी चीज को पकड़ने की क्षमता नहीं होती, होल्ड करना बहुत इम्पॉसिबल हो जाता है अगर अंगूठा ना रहे तो। ठीक है, इसलिए गुरु द्रोणाचार्य ने एकलव्य से अंगूठा क्यों मांगा था कि वो चला ना सके दोबारा बाण। ठीक है, अंगूठे का कनेक्शन हमारे बॉडी में हमारे स्पाइन के साथ होता है, स्पाइनल कॉर्ड। अंगूठा जो होता है ना, ये स्पेशली ये वाला हिस्सा, ये हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है। ये हमारा सर्वाइकल होता है, पहला जॉइंट जो ये वाला गर्दन, और धीरे धीरे नीचे आते तो ये कमर तक आता है। ठीक है, तो अंगूठा जो है हमारा स्पाइन होता है। तो गुरु द्रोणाचार्य ने क्या किया था, एकलव्य का स्पाइन ही निकाल लिया था कि ये युद्ध करने लायक ना रहे, क्योंकि अगर ये युद्ध करने लग गया तो फिर अर्जुन नहीं टिक पाएगा सामने इसके। ठीक है, जो एक कुत्ते को बा, एक बाण नहीं सौ बाण से मुंह के अंदर उसके चला जाता है और कुत्ते को ब्लीडिंग तक नहीं होती, तो कितना निपुण है वो व्यक्ति जिसने इतना आ, मतलब महीनता के साथ काम किया है कि कुत्ते का मुंह बंद हो गया है, मुंह में तीर लगा हुआ है, लेकिन कुत्ते को ब्लीडिंग नहीं हो रही। तो ये देखकर वो द्रोणाचार्य चौंक गए थे कि ये विद्या इसने कहाँ से सीखी, मैं मेरे पास तो ऐसी विद्या नहीं है। तो उससे जब एकलव्य से पूछा गया था तो एकलव्य ने धनुष सामने रखते हुए कहा था, गुरुदेव आपका आपकी मूर्ति मैंने बनाई है और उसको देखकर मैंने सीखा है। लेकिन एक्चुअली मूर्ति तो बनाई थी, लेकिन वो छुप के गुरुकुल के बाहर छुप के देखता था कैसे गुरु द्रोणाचार्य सिखाते हैं। ठीक है, देखकर उसने सीखा हुआ है। तो उसने अपने से खुद से भी इतना अभ्यास किया था कि उस धनुर्विद्या में वो बहुत ऊपर तक चला गया था। मतलब अगर हमारे एकेडमिकल सब्जेक्ट में पीएचडी डॉक्टरेट तक जाते हैं तो वो समझ लो उसको भी क्रॉस करके जा चुका था। ठीक है, सुपर एक्सपर्ट। तो गुरु द्रोणाचार्य ने उसका स्पाइन ही निकाल दिया, अंगूठा काट के लिए देने के लिए बोला कि जो इसका स्पाइन नहीं रहेगा तो ये खड़ा कैसे रहेगा। और जब उस टाइम पे कहा जाता था जिसके जिसके हाथ नहीं है या हाथ में अंगूठा नहीं है उस व्यक्ति को किसी भी युद्ध में भाग लेने का अधिकार नहीं है। तो पहले ही गुरु द्रोणाचार्य ने उसकी ऐसी हालत कर दी कि वो किसी भी युद्ध में भाग नहीं ले सकता। और एक सूरवीर के लिए युद्ध लड़ना उस टाइम पे सबसे ज्यादा गौरव की बात थी। आज हमारे डेट में सबसे ज्यादा हमारे देश में अभी सबसे ज्यादा गौरव की बात क्या होती है, जब हम अच्छे इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, पैसा होता है, नाम होता है। लेकिन उस टाइम पे जो क्षत्रिय होते थे या जो युद्ध विद्या में पारंगत होते थे, उनके लिए सबसे गौरव की बात होती थी कि वो अगर किसी के युद्ध में शामिल हो, शूरवीर कहलाना चाहते थे अपने आप। तो अंगूठे का इंपॉर्टेंस इतना ज्यादा है कि सबसे पहला जब पेट में माँ के गर्भ में बच्चा बनता है, शुरू होता है फीटस बनने के बाद, भ्रूण के बाद धीरे धीरे उसका हाथ पर निकलते हैं, तो हाथ में भी सबसे पहला पोर्शन जो बनता है वो अंगूठा बनता है। उसके बाद बाकी की उंगलियां धीरे धीरे बनती हैं। ठीक है, तो अंगूठे को कहा गया है यहाँ पर, <clears throat> अंगूठा मनुष्य के हाथ का अत्यंत महत्वपूर्ण अंग है। ये उंगलियों के सहायता से वस्तुओं को पकड़ने और थामने की प्रक्रिया अग्रता अग्रणीय होता है। अंगूठे का विकास व्यक्ति के व्यवहारिक विकास स्तर को दर्शाता है। मानवेतर प्राणियों में चिंपांजी सर्वाधिक विकसित माना गया है। कृति और आकृति की दृष्टि से उसमें और मनुष्य में कुछ साम्यता भी दृष्टिगोचर होती है। चिंपांजी का अंगूठा उसके विकास स्तर का द्योतक होता है। उसके अंगूठे का ऊपरी सिरा तर्जनी उंगली के मूल तक कनी कठिनाई से पहुंचता है। यानी तर्जनी तक इस चिंपांजी का हाथ के जो ये लंबाई होता है ना, ये वाला ये वाला पोर्शन ज्यादा लंबा होता है, इसलिए वो ऊपर तक नहीं पहुंच पाता। तो नेक्स्ट में आते हैं, मनुष्य का विकास उसके अंगूठे के विकास के साथ अभिन्न रूप से जुड़ा है। यह मानवीय संवेदना तथा इच्छा शक्ति और मानसिक योग्यता का परिचारक परिचायक है। वास्तव में अंगूठा मनुष्य की मानसिक इच्छा शक्ति और चिंतन प्रक्रिया का दर्शन दर्पण है। अब देखो यहाँ पर हाथ में ये वाला जो पोर्शन है, थोड़ा मैं इसको जूम कर लेता हूँ। ये वाला जो पोर्शन होता है अंगूठे में, ये है तर्क शक्ति, तर्क आपके लॉजिकल माइंड का, ठीक है। और इसके ऊपरी वाला जो हिस्सा है ये होता है आपकी इच्छा शक्ति, यानी इमोशनल माइंड। आपके पास कुछ ऐसी इम्पॉसिबल परिस्थितियां आ, आ जाती हैं कि आपको ऐसा लगता है कि पता नहीं, लॉजिक कहता है कि नहीं हो पाएगा, लेकिन दिल बोलता है कि हो जाएगा, कर लेते हैं, करते कोशिश तो करते हैं, मेहनत करके देखते हैं ना, शायद हो जाए, ठीक है। तो दिल जो है वो लॉजिक को क्रॉस कर जाता है, ओवर ओवरलैप करके या ओवरराइट करके आगे जाता है। इसी वजह से मानवीय क्षमताएं इतनी ज्यादा नेक्स्ट लेवल तक जाती है। बाकी ऐसा कोई भी स्पीसीज इस पृथ्वी में नहीं है, कोई ऐसा प्रजाति नहीं है जिसके पास इच्छा शक्ति की इतनी ज्यादा प्रचुरता और प्रबलता होती है। बाकी के जानवर या पशु पक्षी जो है वो भी लिमिटेड शक्तियों में ही बंधे रहते हैं। उनको पता है कि हाँ यहाँ जाना गड़बड़ है, ये गलत है, वो सही है, उनको पता है। लेकिन ह्यूमन ही एकमात्र ऐसा है कि वो गलत के ऊपर भी जा सकता है और सही को और डबल सही कर सकता है, या सही को गलत कर सकता है और गलत को सही बना सकता है, ठीक है। ये, ये पूरी तरह से डिपेंड करता है उसकी इच्छा शक्ति के ऊपर।
ठीक है, इसके बाद है अंगूठे का प्रथम ऊपरी पर्व व्यक्ति की इच्छा शक्ति को दर्शाता है। यदि वह पर्व छोटा, संकरा व निर्बल हो तो व्यक्ति दृढ़ इच्छा के अभाव में अपनी ऊर्जा को नियंत्रित नहीं कर पाता तथा सरलता से निर्णय नहीं ले पाता। ऊपर का हिस्सा नॉर्मली अगर हम ये बात करें, मैं एक एवरेज की बात करता हूँ कि अगर अगर सौ लोग हैं तो सौ लोगों में से सत्तर लोगों की अंगूठे की स्थिति ऐसी होगी कि ऊपर वाला हिस्सा, इसकी लंबाई और इसकी लंबाई ऑलमोस्ट एक जैसी दिखेंगी। ठीक है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं होगा। ये लोग लॉजिकली और इमोशनली बैलेंस्ड लोग हैं। ठीक है, उसमें से बाकी जो थर्टी प्रतिशत तीस प्रतिशत लोग जो है वो उनके ऊपर में, सॉरी तीस प्रतिशत में भी जो बीस होंगे, मतलब कि बीस लोग ऐसे होंगे जिनका ऊपरी हिस्सा बड़ा होगा, इच्छा शक्ति, और उसमें से उस तीस प्रतिशत में से अस्सी प्रतिशत जो होंगे उनके नीचे वाला हिस्सा बड़ा होगा, नीचे वाला हिस्सा बड़ा होगा।
तो ये जो हिस्सा ये लाइन से डिवाइड होगा ना, जैसे ये देखिए फोल्ड से।
यस, जो फोल्ड है, ये फोल्ड, फोल्ड से डिवाइड होगा।
और नीचे भी सर दो फोल्ड है, जो ये वाला पार्ट, ये देखिए ना, ये वाले दो फोल्ड।
हाँ मैडम, हाँ, अरे आपके दो फोल्ड है क्या आपका अंगूठा?
हाँ।
अरे क्या बात कर रही है, अंगूठे में दो ही हड्डियां होती है, एक और ये दो।
<laughs> अभी तो पूछ रही हूँ मैं आपको। नहीं, यहाँ पे दो लाइनें लगी हुई हैं।
नहीं, लाइन हो, लाइन अलग बात है, लाइन अलग बात। मैं मैं जॉइंट की बात कर रहा हूँ, मैं मुझे लगा कि आप एलियन है क्या, <laughs> किसी दूसरे ग्रह से आई हुई।
लाइन नहीं, लाइन की बात कर रही हूँ, मतलब वो पूरी दो लाइनें कवर करनी है ना।
हाँ नहीं, हाँ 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 हाँ, वो वो लाइन तो बाद में आएंगे, पहले लॉजिक और इसका समझ ले, लॉजिकल ब्रेन और इमोशनल ब्रेन को समझ लेते हैं।
नहीं, वो ही मुझे समझना है। ये देखिए अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, इस लाइन से लेके ये वाला, ये लॉजिकल ब्रेन है ना।
हाँ, पहले फोल्ड से लेकर ये नीचे वाले फोल्ड तक,
हाँ, नीचे वाले में।
पहले फोल्ड से नीचे वाले। हम्म।
अच्छा ठीक।
तो <clears throat> ये जो ऊपर वाला बाकी का अस्सी प्रतिशत लोग जो है, उन लोगों की लॉजिकल ब्रेन ज्यादा चलती है, इसलिए आपको ऐसे लोग कम मिलते हैं जो टॉप लेवल पे रहते हैं, जिनका ऊपरी हिस्सा ज्यादा ऊपर, ऊपरी वाला अंगूठे का ऊपरी वाला हिस्सा बड़ा रहेगा, वो हमेशा टॉप मैनेजमेंट या मैनेजमेंट के आगे वाले लोग के रहते हैं, या ये लोग मालिकाना अधिकार रखते हैं, किसी भी काम को शुरुआत करते हैं और सिस्टम बनाते हैं जिसको फॉलो करते हैं ये लॉजिकल लोग, क्योंकि लॉजिकल लोगों के अंदर ना रिस्क लेने की क्षमता बहुत कम होती है और वो लॉजिक से चलते हैं हमेशा। और जो इमोशनल लोग होते हैं उनके अंदर रिस्क लेने की क्षमता बहुत अच्छी होती है और वो ना सुपर सक्सेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। मैनिफेस्टेशन बहुत स्ट्रांग होता है इन लोगों का, इच्छा शक्ति की वजह से, ठीक है। इसीलिए समझना बहुत जरूरी है कि अंगूठे का ऊपरी हिस्सा और नीचे वाले हिस्से का कैलकुलेशन कितने रेशियो में, कौन ऊपर में थोड़ा ज्यादा है, कौन ऊपर नीचे थोड़ा कम है। सिमेट्रिकली अगर देखा जाए तो आपको लंबाई में वो नीचे वाला हिस्सा बड़ा दिखेगा, ऊपर वाला छोटा दिखेगा। लेकिन अगर स्किन की लंबाई को नापेंगे, क्योंकि अंगूठे को लेते हैं पूरा नाखून तक, यहाँ तक ये पूरा कर्व लेंगे, यहाँ से लेके ये पूरा, तो दोनों की लंबाई ऑलमोस्ट एक जैसी लगेगी, कुछ मिलीमीटर का फर्क रहेगा, ठीक है। और किसी के हाथ, मैक्सिमम लोगों के हाथ में आपको ये वाला पोर्शन ऐसा ही दिखेगा, यहाँ पर दो रेखाएं कम होती हैं, कुछ कुछ लोगों के हाथ में दो रेखाएं होती है, एक बीच में रहेगा या फिर नीचे की ओर आके यहाँ पर एक और रेखा रहेगी, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे यहाँ आके रेखा रहेगी। तो अगर पर्व अंगूठे में स्किन डिवाइड हो रहा है तीन भागों में, तो कहीं ना कहीं इनके पास दो अलग-अलग तरह के लॉजिकल ब्रेन रहेंगे। मतलब ब्रेन तो एक ही रहेगा, लेकिन किसी चीज को डिफाइन करना, डिटेल में समझना और डिटेल में समझाने वाली एबिलिटी होती है अगर अंगूठे के नीचे वाले पोर्शन पे एक एक्स्ट्रा लाइन दिख रहा हो तो, ठीक है। और कई बार इसी वजह से अगर इन दोनों के बीच में किसी एक जगह पर आपको ऐसा क्रॉस, नीचे वाला क्रॉस बन जाए, तो वो समझाने के चक्कर में कई बार खुद ही फंस जाते हैं अपनी बात पे, मतलब डबल हो जाता है फिर कि अरे हाँ भी बोला, अरे फिर वो सोचते होते ना भी बोला, मतलब फिर खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन अगर दोनों क्लीन है तो वो ज्यादा विस्तार पूर्वक समझा पाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये होता है।